इस वीडियो में हम बत करने हाले हैं पॉर्चुगल वर्क पर्मिट वीजा के बारे में ठीक है इससे पहले मैंने पोलेंड की जो वेकिंसी के बारे में बताया था तो उसमें मैं एक बात आपको बताना भूल गया था कि यह जो प्रोसेस टाइम वन मंत का रहेगा वो रहेगा जो अर्मेनिया में एवेलेवल हैं जो लोग ठीक है उनके लिए और जो लोग इंडिया में हैं उनका प्रोसेस टाइम वही रहेगा जो इंडिया से रहता है यानि कि लगवग तीन से चार मेहने का इसमें प्रोसेस टाइम रहेगा ही रहेगा ज्यादा भी लगता है कई बा बारे में पता होगा अब बात करें पॉचोगल वर्क परमिट के बारे में इससे पहले कि मैं इस्टार्ट करूँ अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और जो लोग पुराने हैं वो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना और कमेंट करक यह इसी तरह के इसमें भी रोल एविलेबल है सेलरी भी सेम है 800 यूरो टू थाउजन्ड यूरो यानि कि हजार आठ सो यूरो से लेकर 8000 यूरो तक प्रोसेस टाइम अर्मेनिया वालों के लिए एक महिनी कराएगा इंडिया वालों के लिए तीन से चार महिने का इसमें रह पर देगी ठीक है अब इसमें देखो जो आपको काम करना होता है 8 hours कि यहां पर duty होती है उसके अलावा 8 hours की duty हपते में 6 दिन काम एक दिन की चुट्टी इस तरह से रहता है तो अगर आप लोग इंट्रेस्टेट हो जो भी लोग इंट्रेस्टेट है एक्टिव गुरूप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहां पर जाकर जोईन हो जाना ठीक है फिर service hours पो जिस पोस्ट के लिए आप apply कर सकते हो कर सकते हो और कर रहे हो ठीक और अगर यह 3-4 चीजstar आपको भर के भीजने होंगी ठीक है तो ।ो अ अगर आपarménie अर्मेनिया में हो तो यह भी आपको mention करना होगा क्यूंकि बहुत सारे लोग है जो अर्मेया में है और अर्मेनिया से यूरोप जाना चाते हैं तो उनके लिए process जो है easy होता है और जल्दी हो जाएगा इस वज़े से उनके लिए process अलग रहेगा process टाइम मेलब कम रहेगा और जो इंडिया में हैं उनके लिए प्रसेस टाइम थोड़ा सा ज्यादा रहें तो इस वीडियो में तना ही मिलते हैं गली वीडियो में तिल देन बाई बाई टेक केर